Hello and welcome to Operinistic. Maurya dynasty के पार्ट फाइव में आपका स्वागत है। इससे पहले के चार पार्ट्स में हम लोग chandragupta maurya, बिंदुसार, अशोक महान, दशरथ, संप्रति और शालिशुक के बारे में जान चुके हैं। आज हम लोग देवबर्मन, शताधन्वन और बृहद्रथ के बारे में जानेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम लोग ये चर्चा शुरू करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमारे Facebook चैनल को, Facebook पेज को लाइक ज़रूर करिएगा। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज की चर्चा देवबर्मन, शताधन्वन और बृहद्रथ के बारे में। In this video we will learn about Devavarman, Shatadhanvan और बृहद्रथ, जो कि आखिरी के तीन राजा थे Maurya Dynasty के। देवबर्मन ने 232 से लेकर 224 ईसा पूर्व तक राज किया। इनका एक नाम देवधर्मन भी हो सकता है, कुछ इतिहासकार ऐसा भी मानते हैं कि इनका नाम देवधर्मन हो सकता है। तो देववर्मन या देवधर्मन दोनों एक ही व्यक्ति हैं। He was a king of the Maurya empire. इन्होंने शालिशुक से गद्दी ली थी, he was the successor of Shalishuka, और सात वर्षों तक इन्होंने राज किया था। कुछ टेक्स्ट में ऐसा कहा गया है कि इन्होंने बुद्धिज़्म को फॉलो किया, जबकि इनसे पहले जो शालिशुक थे वो जैन धर्म के प्रचार में ही लगे रहे और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। तो शालिशुक जो थे वो जैन जैन धर्म से थे, लेकिन देवधर्मन या देवबर्मन के बारे में ऐसा माना जाता है कि ये बुद्धिस्ट थे और बौद्ध धर्म इन्होंने अपनाया था। इनके बाद आए शताधन्वन, जिनका राज था एक सौ पंचानवे से एक सौ सत्तासी ईसा पूर्व तक। इनका एक नाम शताधनुष भी हो सकता है, कुछ जगहों पर इनका नाम शताधनुष भी है। तो शताधन्वन हो या फिर शताधनुष, दोनों एक ही व्यक्ति हैं। He was the king of the Maurya dynasty. इन्होंने एक सौ पंचानवे से एक सौ सत्तासी ईसा पूर्व तक राज किया था। पुराणों में इनका जिक्र मिलता है, कहा गया है कि देववर्मन मौर्य के बाद इन्होंने आठ वर्षों तक राज किया था और इनके बाद फिर बृहद्रथ मौर्य आए। शताधन्वन के बारे में ज़्यादा जानकारी हमारी हिस्ट्री में संकलित नहीं की गई है, इसलिए इनके बारे में बहुत कुछ, इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, इन्होंने किस धर्म का प्रचार किया, किस कैसा क्या किया, ये सब चीज़ें उपलब्ध नहीं हैं। तो आखिरी जो राजा आए maurya empire के वो थे बृहद्रथ मौर्य। तो बृहद्रथ का जो टाइम स्पैन रहा उनके राजा रहने का वो था एक सौ सत्तासी से एक सौ अस्सी ईसा पूर्व। He was the last ruler of the Maurya empire. इन्होंने एक सौ सत्तासी से एक सौ अस्सी ईसा पूर्व तक राज किया और इनके ही खुद के सेनापति, इनके खुद के जो मिलिट्री जनरल थे पुष्यमित्र शुंग, उन्होंने इनकी हत्या कर दी और उसके बाद फिर शुंग डायनेस्टी, शुंग एम्पायर की स्थापना हुई जो कि पुष्यमित्र शुंग ने की थी। तो बृहद्रथ को पुष्यमित्र शुंग ने मारकर शुंग एम्पायर की स्थापना की थी। तो पुष्यमित्र शुंग पूरे While parading the entire Mauryan, Mauryan army before Brihadratha killed him and established the Shunga Empire. माना जाता है, इतिहासकारों का ऐसा दावा है कि पुष्यमित्र ने अपनी पूरी सेना को पूरी सेना को अपनी तरफ कर दिया था और सभी सेना के सामने, बहुत सारे लोगों के सामने उन्होंने बृहद्रथ की हत्या कर दी थी और बाद में इन्होंने फिर शुंग डायनेस्टी, शुंग साम्राज्य की स्थापना की थी। तो ये कहानी थी Maurya Dynasty की, जिसमें राजा कौन-कौन से थे एक बार हम लोग फिर से रिकैप कर लेते हैं। सबसे पहले राजा हुए chandragupta maurya, फिर उनके बाद आए बिंदुसार, फिर आए अशोक महान, फिर दशरथ, संप्रति, शालिशुक, देवबर्मन, शताधन्वन और बृहद्रथ। इतने राजा maurya empire में रहे और ये एक बहुत ही ग्रेट एम्पायर, एक बहुत ही महान साम्राज्य के रूप में आज हमारे हिस्ट्री में, इतिहास में दर्ज है। और इनमें से chandragupta maurya, बिंदुसार और अशोक महान जो शुरू के तीन राजा थे, इन्हें महानतम राजाओं में से एक माना जाता है। आपको यदि हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो, हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, हमारे Facebook पेज को भी ज़रूर लाइक करिएगा, इससे आप हमसे जुड़े रहेंगे। मुलाकात होगी अगले लेसन में एक बार फिर से। नमस्कार।